प्रिय मित्रों, प्रभु यीशु क्रिस्त की जन्म की ऐतिहासिक कहानी मैं आपके साथ साझा करना चाहता हूँ। ये कहानी लगभग 2000 साल पुरानी है, जब यहूदिया का राजा हेरोद हुआ करता था। इन दिनों में परमेश्वर की ओर से गब्रियल नामक एक स्वर्गदूत को मरियम नामक एक कुंवारी के पास भेजा गया। गब्रियल ने मरियम से कहा, हे कृपा पात्र, प्रभु आपके साथ है, आप प्रभु के कृपा पात्र हैं और ईश्वर आपके साथ है। आप गर्भवती होंगे और एक पुत्र प्रसव करेंगे। उस पुत्र का नाम ईसा रखा जाएगा और वो बहुत महान होंगे। पिता दाऊद के सिंहासन उसको हमेशा के लिए दिए जाएंगे और उसके राज का अंत नहीं होगा। मरियम ये सब सुनकर स्वर्गदूत से पूछा, ये कैसे संभव है? मैं तो किसी पुरुष को नहीं जानता। क्योंकि माँ मरियम का मंगनी दाऊद के घराने के यूसुफ से हो चुकी थी, लेकिन वे शादी नहीं किए थे। स्वर्गदूत ने कहा कि ईश्वर के लिए सब संभव है। और मरियम ने स्वर्गदूत से कहा, जैसे आपने कहा वैसे ही हो जाए, आपका वचन सच हो जाए। और स्वर्गदूत ने कहा, तुमने प्रभु पर विश्वास किया है, जो प्रभु ने कहा है वो सब तुम पर सच होगा। वो स्वर्गदूत चले गया। उस बीच में यूसुफ को मालूम पड़ा कि मरियम गर्भवती है और एक पुत्र, एक पुत्र प्रसव करने वाले हैं। यूसुफ ने चुपचाप मरियम को छोड़ने का मन बना लिया, लेकिन फिर से स्वर्गदूत ने यूसुफ से कहा कि मरियम की गर्भ ईश्वर से है और वो एक पुत्र प्रसव करेंगे, उसका नाम ईसा होगा और महान होगा, वो ईश्वर का पुत्र कहलाएगा। ये भविष्यवाणी सुनने के बाद यूसुफ ने माँ मरियम को शादी कर कर अपने साथ ले गई। इस बीच में, यानी प्रभु यीशु के जन्म के पहले, अगस्टस यहूदिया का एम्परर हुआ करता था और उन्होंने एक घोषणा किया कि हर नागरिक अपने अपने मूल निवास स्थान पर जाएंगे और वहाँ पर अपना सेंसस कराएंगे, अपना नाम रजिस्टर में लिखवाएंगे। उनका ये सोचना था कि ताकि सभी लोगों से टैक्स वसूल कर सकते हैं। यूसुफ मूल निवास के रूप में बेतलहम का था। यूसुफ मरियम को लेकर बेतलहम पहुंचे, लेकिन बेतलहम में पहले ही काफ़ी लोग पहुंच चुके थे अपने रजिस्टर में नाम लिखवाने के लिए। इस वजह से वहां पर उन्हें रहने का कमरा नहीं मिला। बहुत जगह ढूंढा, आखिर में उनको एक गौशाला मिला। जानवरों के बीच में उनको रहना पड़ा और इस गौशाला में माँ मरियम ने प्रभु यीशु क्रिस्त को जन्म दिया। और प्रभु यीशु क्रिस्त इस दुनिया का मुक्तिदाता उस गौशाला से अपने जीवन शुरू किया है। ये है प्रभु यीशु क्रिस्त का जीवन की कहानी। शुक्रिया दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया।